लिंग। बच्चों, चित्रों के नाम बोलिए। अध्यापक, अध्यापिका, मुर्गा, मुर्गी। यहाँ अध्यापक और मुर्गा पुरुष जाति के शब्द हैं। अध्यापिका और मुर्गी स्त्री जाति के शब्द हैं। संज्ञा शब्द के जिस रूप से स्त्री या पुरुष जाति का बोध हो, उसे लिंग कहते हैं। हिंदी भाषा में दो लिंग होते हैं, पुल्लिंग और स्त्रीलिंग। पुरुष जाति का बोध कराने वाले शब्द पुल्लिंग कहलाते हैं, जैसे स्त्री जाति का बोध कराने वाले शब्द स्त्रीलिंग कहलाते हैं, जैसे यहाँ कुछ पुल्लिंग और स्त्रीलिंग शब्द दिए गए हैं, इन्हें ध्यान से पढ़िए। मोर मोरनी, शेर शेरनी, ऊंट ऊँटनी, हाथी हथनी, घोड़ा घोड़ी, कटोरा कटोरी, बेटा बेटी, बच्चा बच्ची, चिड़ा चिड़िया, लेखक लेखिका, पाठक पाठिका, नायक नायिका, गायक गायिका, सेवक सेविका, अध्यापक अध्यापिका, शिक्षक शिक्षिका, सुनार सुनारिन, कुम्हार कुम्हारिन, बूढ़ा बुढ़िया, गुड्डा गुड़िया, चूहा चूहिया, डिब्बा डिबिया, बंदर बंदरिया, सेठ सेठानी, जेठ जेठानी, देवर देवरानी, दादा दादी, चाचा चाची, युवक युवती, पति पत्नी, पड़ोसी पड़ोसिन, सहपाठी सहपाठिन, ग्वाला ग्वालिन, धोबी धोबिन, पंडित पंडिताइन, बादशाह बेगम, बैल गाय, नर्तक नर्तकी, मामा मामी, पिता माता, पुरुष स्त्री, श्रीमान। श्री।